नमस्कार, आप सभी शिक्षारतियों का NIOS के स्टूडियों में स्वागत है मेरा नाम सुरभी है और हमारा विशय है कला शिक्षा में मूल्यांकन आईए इस पर थोड़ी चर्चा करते हैं कला शिक्षा में मूल्यांकन विवित शेत्रों में बच्चों की प्रगती को पहचानने का आश्वासन देता है और उन शेत्रों को चिनहित करता है जिनमें आगे अधिगम की आविशकता है प्रारंबिक स्तर पर शिक्षक को श्रेष्ट कौशलों और किसी कला रूप के ज्यान पर केंद्रित करने की जरूरत नहीं है बच्चों से आशा की जाती है कि वे अपनी शम्ता और सोच के अनुसार अपने को अभिव्यक्त करें उन्हें कल्पना करने, अन्वेशन करने और प्रवर्तित करने की स्वतंत्रता दी जानी चाहिए और फिर अभिव्यक्त करना चाहिए कोई भी मुल्यांकन को इस परिपेक्ष्य में देखता है पहला वैक्तिक स्रिजनात्मक्ता दूसरा, अभिव्यक्ती और अनुभूती जो की ये हमें संप्रेशित करता है तीसरा, कला कार्य के पीछे बच्चों की ध्रिडता चौथा, कि गतिविधी का उद्देश्य उसके लक्षे को प्राप्त कर चुका है पांच्वा, किस पैमाने से? अगला, क्या गतिविधी बच्चे की चिंतन में कोई अंतर ले आई? अगला, कला कार्य कैसे एक बच्चे की जरूरत को पून करती है? और आखरी, वह कैसे कार्य की गणवत्ता को सुधार सकता है? कला शिक्षा में मुल्यांकन का अभिप्राए मुल्यांकन एक बच्चे के कार्य की योगिता या मुल्य का विवस्थित निर्धारण है? प्रत्य एक चीज जो बच्चा सोचता है, जरूरतों को अभिव्यक्त करता है, को मुल्यांकित किया जा सकता है? यह विस्तार का पता लगाने की प्रक्रिया है, जिसका इच्छित परिवर्तनों ने स्थान ले लिया है यह शिक्षन अधिगम प्रक्रिया का एक भाग और समू है वाइगौट्सकी के अनुसार एक शिक्षक का कार्य बच्चे को उसके वर्तमान स्तर में संभावि स्तर तक लाना है बच्चों का आवर्ती मुल्यांकन विद्यार्थियों को कला गतिविधियों से प्राप्थ हो रहे लाभों का निर्धारन करने में महत्वपून है एक गतिविधी के समापन पर एक शिक्षक को प्रति पुष्टी प्राप्थ करने की जलूरत है एक समयांतराल में बच्चे ने जो प्रगती किया है उसका पता लगाने जैसे एक विशिष्ट विशय का ज्यान, द्रिश्य या निश्पादन कला का स्रिजनात्मक अनुभव किसी की संकल्पनाओं के बोध की स्रिजनात्मक अभिव्यक्ती बच्चे के व्यक्तित्म में आय परिवर्तनों का मूल्यांकन एक बच्चे से संबंधित, वैक्तिक और विशेश जलूरतों और आविशक्तों का पता लगाना बच्चों को उनकी अंतह शक्ती बहार निकालने में उन्हें समर्थन देना और सुधारना बच्चों को उनकी स्रिजन आत्मक्ता विक्सित करने में सहायता देने के लिए उप्युक्त वातावरन उपलब्द कराना बच्चों को उनकी उपलब्दियों को सरहाना और आत्म विश्वास बढ़ाना और उसको उनके अभिभावकों को प्रेशित करना अधिक उप्योग्थ तरीके से अधिगम श्थितियों की योजना बनाना बच्चों को उसके सामाजिक और समवेदन आत्मक विहावार उनकी मनोवृती और मूल्यों के संधर्व में समझना कला को कैसे मूल्यांकित करें? मूल्यांकन के दो पहलू है पहला स्वमूल्यांकन और दूसरा विद्यार्थी द्वारा मूल्यांकन अब हम समझते हैं स्वमूल्यांकन क्या होता है कला शिक्षा में शिक्षकों को उनके सामर्थे का मूल्यांकन करना चाहिए और सुधार के शेत्रों को पहचानना चाहिए अपने आप से इन प्रश्णों को पूच सकते हैं पहला मैं अपने बच्चों के साथ किस सीमा तक परिचित हूँ दूसरा मैं अपने विद्यार्थियों का कितना अवलोकन कर रहा या कर रही हूँ तीसरा मैंने कैसे एक कला गते विधी की योजना और संगठन किया मेरे द्वारा प्रदत अनुभव के परिणाम स्वरूप बच्चे का अधिगम के सीमा तक प्रोच साहित हुआ आखरी अधिगम और अन्वेशन के लिए मैंने कितने अफसरों को निर्मित किया एक शिक्षक कारेशालाओं सेमिनारों में शामिल होकर तथा अन्य भैतर शिक्षकों के साथ दाइरा विक्सित कर अपने ज्यान को बढ़ाने का प्रयास कर सकता है यह जानने की जरूरत है कि कला अनुभूती बच्चे की जरूरत में योगदान दे रही है या नहीं यह मूल्यांकन कला गतिविधी की पसंद और इसके प्रभाविता के बारे में एक फैसला करने को शामिल करता है इस मूल्यांकन का कारण है कि आने वाले समय के लिए कुछ सुधारों की योजना हो जाए ऐसे सुझाव विधियों, स्थान, संसाधनों या सामगरियों को शामिल करेंगे जिन्हें शिक्षकों ने सरली करण के लिए अनुमानित किया है मूल्यांकन सत्र के अंथ में आयोजित नहीं किये जाने चाहिए बलकि यह एक सततह प्रक्रिया होनी चाहिए जैसे यदि एक विशेश कला अनुभूती बच्चों द्वारा जैसे जैसे ग्रहन की जाती है और वे इसमें भाग नहीं लेना चाहते हैं तो फिर समस्या का पता लगाना चाहिए और शिक्षक की ततकाल प्रभंथ करने की जरूरत होगी अब दूसरा है विद्यार्थी मूल्यांकन कला का मूल्यांकन शिक्षक के अधिगम प्रक्रिया के साथ चलता है जबकी शिक्षक प्रगती का नियमित अवलोकन कर रहे हैं कुछ आवर्तन भी अनिवारे होना चाहिए हम इसको दोनों तरीकों से समझ सकते हैं मूल्यांकन सतत एवं समग्र होना चाहिए सतत का अर्थ है मूल्यांकन में नियमित्ता समर्ग का अर्थ है सत्र के अंत पर बच्चे का अंतिम ग्रेड निर्धारन यह आविशक है कि बच्चे के व्यक्तित्व का संपूर्ण शेत्र जैसे मनुगती, संग्यनात्मक, समाजिक और प्रभावी आदि यह पाठे चर्या एवं पाठे सहगामी दोनों की रुचियों, मनुवरितियों और मूल्यों को आवरित करता है जबकि कला के कुछ पहलूँ जैसे द्रिश्य कलाओं में मूर्ती उत्पादों को शामिल किया जाता है किन्तु अधिगम के कुछ पहलू क्रिया या व्यावार या निश्पादन है जिन्हें बाद के परावर्तन और निर्धारन के लिए आसानी से पकड़ा नहीं जा सकता है निश्पादन कला में नियमित अवलोकन एवं मूल्यांकन अपेक्षित है प्रारम्बिक स्तर पर उतपाद या परिणाम की अपेक्षा प्रक्रिया अधिक महत्वपून है बलकि कला करने की गतिविधी आनंध के लिए अधिक होनी चाहिए ना कि निपुणता के लिए विद्यार्ति मूल्यांकन की दो महत्वपून चुनौतियां है अवलोकन का परिक्षेत्र निश्चित करना और अभिलेक रखना शिक्षक को प्रत्य एक बच्चे का पोटफोलियो रखना जरूरी है शिक्षक को स्रिजनात्मक समस्य समधान के साथ बच्चे के संघर्ष, नई चीजों को करने की उनकी इच्छा और उनकी विवेच्चनात्मक सोच का अवलोकन करना चाहिए कला कार्य का अंतिम उत्पाद बच्चे की अभिव्यक्ति, समझ और कला में विकास का सिर्फ एक आंशिक द्रिश्य देगा सतत अवलोकन पून और संतुलित मूल्यांकन प्राप्त करने के लिए अनिवार्य है उत्पाद या कला में निश्पादन का मूल्यांकन करते समय एक शिक्षक विस्तार को निश्चित कर सकता है कि विद्यार्थी अधिकम उद्देश्य, व्यक्तिक कला कार्य, पोटफोलियो, द्रिश्य श्रव्य सामगरियों या प्रदर्शन के अवलोकन द्वारा प्राप्त कर रहे है शिक्षक को अपने विद्यार्थियों के साथ बहुदा, अंतहक रिया करनी चाहिए केस अध्यान शिक्षक विद्यार्थियों के वियवारिक पक्ष को जानना चाहता था वह एक कला गतिविती में संगटित थी इसका उद्देश्य कौशलों और कला के ग्यान का निर्णय करना नहीं था बलकि भागिदारी, सहयोग, विवेच नात्मक, सोच उसके पैमाने थे अतह उसने मूल्यांकित किया पून्टया कला की प्रक्रिया और बच्चे की गतिविधी के प्रत्येक उपागम को अवलोकित किया उसने बच्चों द्वारा उनके सहपाठियों के साथ सम्बंध को अवलोकित किया बच्चे की कला के साथ कुछ समय दे कला का मुल्यांकन करते समय क्या याद रखना चाहिए अब इस पे चर्चा करते हैं पहला उच्च सुकता दिखाएं और पूछें कि वे कल गतिविधी के समय क्या अनुभव करते हैं एक बच्चे की दूसरे से तुलना ना करें यह बच्चे की व्यक्तिगत प्रगती का मुल्यांकन है जब तक मुल्यांकन प्रक्रिया पूर्ण ना हो कला कार्य को सरंग्षित रखें विशिष्ट प्रती पुष्टी देनी चाहिए जिस पर बच्चे को कार्य करना जरूरी है कहने से पहले सोचे आपकी टिपणी, बौधिक, लाबधायक और बच्चे की बहतरी के लिए होनी चाहिए निशकर्ष पर तुरंथ ना पहुचे शिक्षक द्वारा दी गई प्रती पुष्टी सू स्पष्ट होनी जरूरी है ताकि बच्चा स्पष्टता से समझ ले कैसे संचारित करें समय की एक कला विधी में बच्चे बहुत से कारे और निश्पादन करते हैं यदि शिक्षक सभी गती विधियों की सूचना साक्ष्य और अभिलेख एक उचित तरीके से रखते हैं तो वे समय समय पर बच्चा और उसके अभिभावक को प्रती प्रति पुष्टी बच्चों को कला से सम्बंधित उनकी शकतियों और कमियों के प्रति जागरुक करने के लिए प्रदान करता है कौन सा अंग है जिस पर उन्हें भविश्य में कारे करना ज़रूरी है तिपणियां प्रतियोगिता और इनाम की अपेक्षा बच्चों के ल रिपोर्ट कार्ड में संचारित करना बहतर होगा सामान्य एवं सुभोध कथनों से युक्त एक परावर्तन कार्ड हो सकता है जिसमें शिक्षक का अवलोकन दिया गया हो सकता है इस तर पर मुल्यांकन नमनिये होना चाहिए और बच्चों को मुल्यों को अवश्य अनुभव करना चाहिए क्योंकि वे अच्छी तरह सीखते हैं जब उनकी अलोचना ना हो जबकि उन शेत्रों जिनमें उनके ध्यान और सुधार की जरूरत है कि बच्चों को उप्युक्त समझ के लिए प्रतिपुष्टी का यतार्थ होना जरूरी है प्रत्येक तीन से चार महीने में विद्यालय के अंदर एक छोटी प्रदर्शनी का आयोजन करना प्रतिपुष्टी को संचारित करने का एक दूसरा तरीका है जहां बच्चों के दृष्यक अलाकारियों को दूसरे बच्चों और अभिभावकों के लिए प्रदर्शित किया जा सके बच्चों के लाब के लिए कुछ सांस्कृतिक निश्पादन भी किये जा सकते हैं अभी लेखों के लिए सहपाथी मूल्यांकन के माध्यम से शिक्षक को सूचना एकत्र करना चाहिए और बाद में ये वार्षिक रिपोर्ट काड में लाबधायक भी हो सकता है एक शिक्षक मूल्यांकन को कैसे एक बच्चे को संचारित करता है? अब कुछ उधारन देखते हैं पहला उधारन एक शिक्षक कुछ एक बच्चे की चित्रकला को प्रदर्शन बोर्ड पर प्रदर्शित करता है और उन्हें इस पर प्रतिक्रिया करने को कहते हैं वह कुछ प्रश्न पूछते हैं किस चित्रकला को आपने सबसे अधिक पसंद किया? आप इसे क्यूं पसंद करते हैं? क्या आप सोचते हैं कि यह एक बहतर तरीके से व्यक्त हो सकता है? आप तस्वीर के बारे में सबसे मोहक क्या पाते हैं? उप्योक्त जवाबों के आधार पर शिक्षक एक बच्चे के स्वम मूल्यांकन का लाब पाते हैं दूसरा उधारण एक बार एक शिक्षक ने सहपाठी मूल्यांकन का लाब पाना चाहा उसने बच्चों को पतियों की सहायता से जानवरों की आकरितियां बनाने का एक अफसर दिया फिर सभी कार्य को एक दिवार पर प्रदर्शित किया और बच्चों को विचार विमर्श और टिपनी करने का कुछ समय प्रदान किया बच्चे ऐसे ही अपने कार्य को देखने के लिए उत्साहित थे उन्होंने दूसरों के साथ उनके कार्यों का तुलना की और आसानी से मुल्यांकित किया तथा स्वस्त तरीके से दूसरे के कार्य को स्वीकार कर लिया तो आज हमने चर्चा करी कला के मूल्यांकन पर स्वमूल्यांकन और विद्यार्थी द्वारा मूल्यांकन आशा है इस चर्चा में की गई बातों को आपने अच्छे से समझा होगा अब हम आपसे मिलेंगे किसी अन्य विशे के साथ अगले सत्र पर धन्यवाद